पंजाब में बढ़ रही बिमार्यों की चलते जहां आम लोग परिशान रहते हैं वहीं अब पंजाब के संग्रूर में पंजाब का पहला हेल्स एटियम लगाया गया है इसे लोग सिधा ओनलाइन होकर बड़े डॉक्टर से अपना इलाज करा सकेंगे संग्रूर के लोग पहले एटियम से पैसे निकालते थे लेकिन अब दवाय निकाल रही है जी हां पंजाब के संग्रूर के छोटी से गाउं नदामपूर में पंजाब सरकार की योर से पंजाब का पहला हेल्स एटियम लगा दिया गया है राज्ची के पहले हेल्स एटियम का उध्धाटन स्वास्ति मंत्री ब्रह्म महिंद्रा ने किया उन्होंने होमी भावा कैंसर अस्पताल का दौरा कर यहां आधुनिक कैथ लैप्स थाबित करने का भी ऐलान किया यह दिल के विमारियों से ग्रस्त लोगों का इलाज करने में लाफ़ता एक थाबित होगी इसे हेल्थ एटियम को ऑपरेट करे है मैं ओपरेटर का कहना है कि हमारा यह हेल्थ एटियम देश की दूसरे राज राज जिस्थान करनात्र करनाटक और दिल्ली में में चल रहा है और पंजाब में यह उन्हां पहला एटियम है जिसे शुरू कर दिया गया है जो major problem overcome करने के लिए हम जो है online doctor availability किया है जिससे आप यहां से patient consult कर सकते और doctor से बात कर सकते है बात करने के बाद वो जो है prescription देगा जो उसका क्या हुआ इलाज करेगा online से हमारा PC से online से इलाज करेगा बात में जो है medicine देदेगा इलाज करवाने के लिए आई लोगों ने कहा कि यह एक बेहतर कदम है जो भी प्रावलम है पेशननों कोई हाट दी प्रावलम है कोई बड़ी चोटी प्रावलम है ते उनना ना कंसल्टेशन हो जाए करू इत्ती वेठे जिमैं परना किते apg जाना दिलोड सिगी अरेजिंद्रा दे वीचे जाना दिलोड सिगी तो ओ अ सारी नीड़् इत्ती पूरी हो जाएका किते जाना दिलोड दिलोड इंगी और मुआ मूवाई नंबर ले आती मेरा बीपी चक किता है जोटे से गाउं में लगा ये खेल्थ एटियम फिलहाल तो ठीक चल रहा है लोग भी खुश हैं लेकिन अब देखना होगा जिस समय मरीज आए उसमें डॉक्टर आउनलाइन मौजूद होंगे क्या नहीं इसका तो पता थोड़े दिन बाद चल ही जाएगा लेकिन लोग इसे सरकार का बहतर कदम मान रहे हैं संगरूर से करण वीर्ट जोशी की रिपोर्ट लिविंग इन्या निउस